आज की इस वीडियो में हम करेंगे क्लास टेंथ की थ्योरम नंबर 6.2 को सोल्व, ठीक है। जो हमारे पास क्या है, इससे पहले की वीडियो में हमने किया है 6.1 को सोल्व, 6.1 में हमने की थी BPT. अब ये है Converse Of BPT, लेकिन एग्जाम में आपको क्या आएगा, if a line divides any two side of a triangle in same ratio then the line is parallel to third side, ठीक है। एक लाइन डिवाइड की गई है दो साइड्स में, ठीक है, और वो बिल्कुल क्या है सेम ratio पे है, then the line is parallel to the third side, और जो लाइन है वो पैरेलल है थर्ड साइड के। यानी कि मान लो आपके पास ये ट्राइंगल है, सेम डायग्राम पिछले वाले की तरह आएगा, ठीक है, थोड़ा सा चेंजिंग आएगी, नाम हो गया इसका ए बी और सी, इसके बिल्कुल पैरेलल हम क्या ले लेंगे, डी ई ले लेंगे। इतनी बात क्लियर है। तो यहां लिख दो आप जो जो आपके पास आया अभी, वहां लिख देंगे हम कि गिवन है हमें, गिवन, देखो गिवन कहां से आया, बाय BPT थ्योरम से क्या था कि ए डी अपॉन में क्या था डीबी, ए डी अपॉन में डीबी था और इक्वल टू ए ई अपॉन में ई सी था, ए ई अपॉन में ई सी, ये हमने प्रूव किया था, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या है कि जो हमें प्रूव करना है, टू प्रूव, प्रूव क्या करना है हमें, then the line is parallel to the third side, कि ये जो बी, बीसी है पैरेलल है किसके, डीई के, ये हमें प्रूव करना है। यानी कि यहां लिख देंगे DE parallel to B C. इतनी बात क्लियर है। अब यहां पर हम क्या करेंगे, थर्ड साइड लाने के लिए हम यहां पर इसको देखो ऐसा नहीं बोल सकते कि ये बिल्कुल क्या है सेम ratio पे है अभी, ठीक है। मान लो अगर ये टू सेंटीमीटर है तो ये फोर सेंटीमीटर होगा, ये टू सेंटीमीटर है तो ये फोर सेंटीमीटर होगा, आपस में कुछ ना कुछ तो रिलेशन है, क्योंकि ये इसकी लेंथ कुछ और है, इसकी लेंथ कुछ और है। हमें क्या बताना है कि आपस में क्या है पैरेलल। तो देखो यहां क्या करेंगे हम, कंस्ट्रक्शन करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और इसको नाम दे देंगे हम एफ। तो अब हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में, कंस्ट्रक्शन में आ गया आपके पास कि हमने क्या किया, डीई ले लिया किसके पैरेलल, देखो कंस्ट्रक्शन में क्या किया, सॉरी डीएफ पैरेलल ले लिया, DF parallel to this BC. इतना क्लियर है। अब यहां हम प्रूफ में क्या लिखेंगे, देखो प्रूफ में हम लिख देंगे, ये आ गया आपके पास प्रूफ। तो प्रूफ में हम क्या लिखेंगे, एक छोटी सी लाइन लिखेंगे कि लेट अस सपोज कि ये जो डीई है, ठीक है, ये जो डीई है ये पैरेलल नहीं है बीसी के, तो क्या लिखेंगे, तो मैंने आपको बता दिया टू सेंटीमीटर फोर सेंटीमीटर, ये भी टू सेंटीमीटर फोर सेंटीमीटर, आपस में हमें क्या करना है इनको पैरेलल। अब क्या करेंगे, लेट कर लेंगे, लेट अस सपोज, क्या किया हमने, सपोज क्या किया, DE is not parallel to, DE is not parallel to किसके, बीसी के, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, हमने ड्रॉ किया किसको, लाइन की डीएफ, ठीक है। Then We draw, then we draw a line, कौन सी ली, DE parallel to DE parallel to, अच्छा हमने कौन सी ली है, DE, DF, sorry, DF parallel to, DF parallel to BC, ठीक है। अब हम इस पे करेंगे काम, क्लियर है बात। तो देखो यहाँ पर क्या करेंगे, आपके पास जो जो गिवन है उसको हम सबसे पहले लिख देंगे, और ये चीज कहाँ से आई है, थ्रू कंस्ट्रक्शन से हमारे पास आई है, ठीक है। अब देखो जो आप, आपको अब, अ, करना क्या है, देखो ए डी अपॉन में क्या ले लेंगे, ए बी। अब आपके पास नई इक्वेशन बनेगी, ए डी अपॉन में डी बी इक्वल टू, पहले था ए ई, अब ले लेंगे ए एफ, क्या ले लेंगे, ए एफ अपॉन में ई सी, ठीक है। ए एफ अपॉन में ई सी कहाँ से आया ये, बाय BPT की हेल्प से, ठीक है, बाय BPT. इसको दे दो आप फर्स्ट इक्वेशन। अब आपके पास जो गिवन था, गिवन क्या था हमारे पास, हम जानते हैं गिवन था ए डी अपॉन में D B equal to A E upon में ई सी। ये हमें क्या था गिवन, इसको दे दो सेकंड इक्वेशन, इसको सेकंड दिया। अब दोनों को आपस में क्या कर दो डिवाइड, ठीक है। कैसे करेंगे देखो, फ्रॉम वन एंड टू हमें क्या मिल जाएगा, यहां से मिल जाएगा A E upon E C equal to A F upon E C, ठीक है। ये हमें, अ, यहां पर एफ सी आएगा, सॉरी एफ सी आएगा, ठीक है। एफ सी क्यों आया, क्योंकि A F, A F upon F C कर रहे हैं हम, ठीक है, A F upon F C, तो यहाँ एफ सी आएगा। अब देखो करना क्या है, यहां हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे इसमें भी वन, इसमें भी वन, ठीक है। तो adding both side by one, अब कितना बन जाएगा ये, A E upon E C plus one equal to A F upon F C plus one, ठीक है। यहां कितना आ गया, एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम आ गया ई सी, और यहां आ गया आपके पास ए ई प्लस ई सी, और यहां क्या आ जाएगा, ए, अ, एफ सी आ गया एलसीएम, तो ऊपर तो आपके पास ए एफ ही रहेगा प्लस ई सी आ जाएगा साथ में, ठीक है। सॉरी ई सी नहीं आएगा यार, एफ सी आएगा, बार बार ई सी लिख रहे हैं, यहाँ एफ सी आएगा क्योंकि एफ सी था ना। अब यहां पर एक चीज देखना कि ये जो ए ई प्लस ई सी है, ठीक है, ए ई प्लस ई सी है, इसे हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, देखो ए ई प्लस ई सी है, ए ई प्लस ई सी, तो इसको हम क्या ए सी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो यहाँ क्या लिख देंगे हम, ए ई प्लस ई सी के प्लेस में लिख देंगे ए सी अपॉन में ई सी, ठीक है। अब देखो A F plus F C है, तो अब यहाँ देखो A F plus F C, तो ए एफ और एफ सी को क्या लिख सकते हैं हम, ए सी लिख सकते हैं। तो यहाँ भी क्या लिख दो, ए सी अपॉन में, अब यहाँ पर है एफ सी। अब देखो ये ए सी के साथ ए सी कैंसिल हो गया, बचा कितना हमारे पास, सिर्फ यहाँ से देखो, वैसे तो बचेगा हमारे पास one upon E C one upon F C लेकिन हम यहाँ के लिख देंगे कि ई सी या फिर इसको इस तरफ़ भेज दो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। चलो पहले ऐसे लिख लो, one upon E C equal to one upon F C ठीक है? क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आ जाएगा? F C equal to E C क्या आ गया? F C equal to E C और यही हमारा क्या है? आंसर हो जाएगा, ठीक है? अब देखो यहाँ लिखेंगे क्या कि ये ये जो कंडीशन है हमारी पॉसिबल कब हुई? जब हमारे क्या है ई और एफ़ पॉइंट क्या है सेम है, ठीक है? ये जो ई और क्या है एफ़ पॉइंट जो है, ये ई और एफ़ पॉइंट जो है हमारे सेम है, ठीक है? तभी क्या होगा ये हमारा इक्वल आएगा। देखो क्या लिखेंगे लास्ट में हम, this condition this condition is possible if E and F are on same point. ये कंडीशन तब आएगी जब ई और एफ़ क्या है आपस में एक ही पॉइंट पे लाई करें, ठीक है? तो यहाँ लिख दो आपकी डी एफ़ जो है, D F is parallel to B C by construction, ठीक है, जो हमने कंस्ट्रक्शन ली थी। और हमें प्रूफ क्या करना था कि डी ई पैरेलल है बी सी के, तो ये हो गया प्रूफ, ठीक है। डी ई पैरेलल हो गया किसके, बी सी के, तो यहाँ लिख देंगे हेंस प्रूफ्ड। क्लियर है बात? देखो कितनी इजी थ्योरम थी और एग्जाम में कई बार आई हुई है, तो आपने इसको ध्यान से करना है, एक एक स्टेप जैसे मैंने करवाया वैसे ही आपने करना है इसको, ठीक है। तो फाइव मार्क्स आपके इसमें पक्के हो जाएँगे, ठीक है जी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में करेंगे हम इसकी थर्ड थ्योरम जो एग्जाम में कई बार पूछी गई तो उसको अब हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से कर लेना, और जो बाकी की जो फर्स्ट थ्योरम थी, ठीक है, उसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर किसी को डायरेक्ट अगर यही वीडियो दिखती है तो वो फर्स्ट थ्योरम जो है डिस्क्रिप्शन में जाकर के देख सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।